हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और सरकार के निर्णय में फिर से ऐसा अनाउंस किया गया कि 2000 की जो नोट्स है एक रूटीन एक्शन के तहत रिकॉल कर दी जाएगी। क्या ये स्थिति फिर से नोटबंदी या डीमोनेटाइजेशन जैसी है? आज हम समझेंगे कुछ लोगों के साथ जो हमारे साथ सोने के व्यापारी है और ज्वेलरी मार्केट में काफी सालों से इन्वॉल्व है, उनके खुद के बिजनेस भी है। सर, मैं आपसे समझना चाहूंगा, पहले तो ये जो निर्णय है 2000 की नोट बैन करने का, हाई वैल्यू currency का, आप इसके बारे में क्या कहेंगे?
आ, अच्छी बात है, 2000 के नोट से जो ब्लैक मनी वगैरह घूम रहे थे वो थोड़ा कम हो जाएगा। और स-, सरकार के लिए भी जो ब्लैक मनी है या टेरर फंडिंग जो रहती थी उसके ऊपर भी बैन लग जाएगा, थोड़ा कंट्रोल में आएगा। और मार्केट में देखा जाए तो बहुत दिनों से, जब से 2018-19 से बैंक ने जब ये नए नोट छापे ही नहीं है तो व्यापारी लोगों के पास तो बहुत कम ही आ रहे थे 2000 नोट, तो कोई ज्यादा इम्पैक्ट हमको होने वाला नहीं है व्यापारियों को। और आम आदमी के पास में भी कोई 2000 के नोट नहीं है। जो बड़े-बड़े स्कैमर है, जो काला धन रखते हैं, उनको ज्यादा फर्क पड़ने वाला है। तो एक अच्छा कदम है स्व-, सरकार का।
जी आ, सर, मैं आपसे समझना चाहूंगा कि आ, क्या सर्कुलेशन ऑफ नोट्स के ऊपर रोक लगाने से बिजनेसमैन के कैश फ्लो में फर्क पड़ेगा क्या?
देखो, ओवरऑल इकोनॉमी में फर्क पड़ेगा। ये जो तीन साढ़े तीन लाख करोड़ का जो 2000 का नोट लोगों ने होल्ड करके रखा है, लेजिटिमेट इलेजिटिमेट उसमें मैं नहीं जाऊंगा, तो वो सब सर्कुलेशन में आएगा, इकोनॉमी को बहुत अच्छा बूस्ट मिलेगा। ठीक है, थोड़े लोगों को, बड़े लोगों को जिन्होंने ये पैसा दबा के रखा है उनको थोड़ी तकलीफ होगी, लेकिन इससे आम आदमी को फर्क नहीं पड़ेगा, बट, अ, भारतवर्ष की इकोनॉमी को बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा इसमें।
जी आ, मैम, आ, आप एक हाउसवाइफ है आ, और जो ट्रेडिशनल मेथड ऑफ सेविंग जिसे कहते हैं कि घर में कुछ नोट्स आ, घर खर्च के पैसों में से भी आप बचा के रखते हैं, तो आपने 2000 के भी कुछ नोट सेव किए होंगे, तो क्या ये सरकार के निर्णय से आप चिंतित है कहीं ना कहीं कि क्या होगा, ये सर्कुलेशन बंद हो जाएगा, आपके पैसे वेस्ट हो जाएंगे वगैरह?
चिंता तो रहती है क्योंकि 2000 की नोट सेविंग करने में हम लोग को बहुत इजी रहता है और वो खर्च करने की भी इच्छा नहीं होती है, इसलिए 2000 की नोट मतलब जगह भी हमारे लिए तो कम रुकती कि हम छुपा सकते हैं। तो अभी ये बंद कर देंगे तो हमको सब अभी पैसे निकाल के <laughs> उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा।
जी, तो क्या आपको लगता है कि आपके जो सेविंग पैटर्न्स है और पहले जितना आप बचा पाते थे, अब 2000 के कारण अब छोटे नोट्स आ जाएंगे जैसे 500 के, 200 के, तो वो जो खुला या छुट्टा पैसा होता है वो आसानी से खर्च हो जाता है?
हाँ, तो खर्च तो हो ही जाएंगे ना। 2000 की नोट है तो खर्चा करने का मन नहीं करता। 100-200 तो बच्चे भी मांगते तो देना पड़ता है, नहीं तो बोल सकते कि बच्चों लोग को भी हम बोलते कि छुट्टा नहीं जाओ।
लेकिन सरकार ने और आरबीआई ने साफ तौर पर कहा है कि पैनिक करने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि 30 सितंबर तक आप जाकर अपने नोट्स एक्सचेंज कर लेंगे।
लेकिन उसके लिए बैंक जाना पड़ेगा और सब पोल खुल जाएगी हमारी, जो जमा किए हमने पैसे वो सब, तो उसके लिए थोड़ी ट्रबल तो होगी, बैंक जाके भी लाइन में खड़े रहो और फिर सब पैसे करने के लिए।
आ, आ, सर, आप एक इब्जा के राष्ट्रीय प्रवक्ता है, एक नेशनल स्पोक्स पर्सन के रूप से अगर समझना चाहे तो क्या इस निर्णय का गोल्ड बिजनेस पे आ, आ, कुछ असर पड़ेगा?
आ, वैसे गोल्ड का बिजनेस तो एक अपने आप में ही प्रचलित है। लोगों की शादियां है, शादियों की भरमार है। करीबन 70 लाख शादियां 14 जनवरी से लेके 14 जून तक होने जा रही है और दो टू पॉइंट थर्टी लाख करोड़ रुपए का एस्टिमेटेड बिजनेस भी होने वाला है। वहां पे ये 2 लाख जो, जो सरकार ने नोटबंदी की है वो अंशतः इसका इफेक्ट करेगी, लेकिन ठीक है, आ, जैसे जैसे अगर 2000 के नोट नहीं आते तो लोगों के पास से 500 जमा किए हुए, 200 के जमा किए हुए, 100 के जमा किए हुए, एचडीएफ अपने और बैंकों के तरीके से यहाँ काम चलेगा, यहाँ काम अटकेगा नहीं। हाँ, लेकिन जरूर है जो स्मगलिंग बिजनेस से जुड़े हुए हैं, जो सिर्फ बुलियन का बिजनेस करते हैं, स्मगल से आया हुआ गोल्ड का, तो उनके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, वो शायद प्रीमियम मांग सकते हैं, लेकिन उससे इस मार्केट पे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। ये मार्केट चल रहा है और चलता ही रहेगा, इस मार्केट का इसका कुछ लेना देना नहीं है।
सर, एज अ सेलर क्या आपको कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आने वाले फ्यूचर में ये लोगों के बाइंग पैटर्न्स और हैबिट्स पे इस, इस निर्णय का एक भारी असर गिरेगा? लोगों के पास तब पहले जितनी कैश की व्यवस्था नहीं होगी।
बिल्कुल, पहले से ही कैश की व्यवस्था थी नहीं इस इंडस्ट्री में। पीएमएलए एक्ट लगने से और सरकार के 2 लाख के लिमिटेशन से, केवाईसी मांगने से ऑलरेडी रेस्ट्रिक्टेड है ये। तो आदमी जो 2 लाख के ऊपर जो भी आपको पेमेंट करना है वो तो कार्ड से पेमेंट करना है। तो बहुत छोटे स्केल पे मैंने आपको कहा कि यहाँ काम चलता है और अब लीगल काम चलता है, सब चेक से पेमेंट हो रहे हैं, पेटीएम से पेमेंट हो रहा है या कार्ड के और तरीकों से पेमेंट हो रहे हैं, तो इसको कोई कैश से लेना देना ही नहीं।
आपके गोल्ड बिजनेस पे इस निर्णय का कुछ भारी असर पड़ेगा?
नहीं, जैसे कुमार भाई ने बताया है कि हमारे यहाँ पे बिजनेस में 2 लाख के ऊपर तो ऐसे भी हम नहीं लेते हैं, क्रेडिट कार्ड और ये यूज हो रहा है। और यंग जनरेशन जो आई है जो इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट में ज्यादा बिलीव करती है, तो इसका इफेक्ट बिजनेस पे जरा भी नहीं गिरेगा। इनफैक्ट सितंबर तक का टाइम दिया है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जिसके पास भी है तो वो ज्यादा से ज्यादा बाहर निकालेंगे और ये बिजनेस का जो टर्नओवर है शायद ये एक, एक आध दो महीने में बढ़ जाएगा।
जी। इस डिसीजन से अगर कुछ पॉजिटिव बात आई, आई है या कुछ अच्छा हुआ है तो वो आपके हिसाब से क्या है, या मार्केट में भी क्या ही अच्छी चीज लाएगा ये?
अ, इस डिसीजन से शायद एक कैश फ्लो काफ़ी बढ़ जाएगा बैंक में, देखा जाए तो। बैंकिंग स्टॉक्स में काफ़ी उछाल दिखाने जाएगी। अ, एक तो कैश फ्लो है ही नहीं मार्केट में, अगर देखा जाए ओवर द काउंटर भी तो 500 और 500 के नोट ज़्यादा आ रहे हैं, 2000 के नोट दिखने में भी नहीं है। तो एक इकोनॉमी पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा और सर्कुलेशन में कैश आ जाएगा, एक गवर्नमेंट को भी बूस्ट मिलेगा और बैंकिंग सेक्टर को भी मिलेगा और इकोनॉमी बेटर रहेगी इसके हिसाब से।
आपने गोल्ड बिजनेस की तो बात की, लेकिन दूसरे जो इंडस्ट्रीज है जैसे एग्रीकल्चर हो गया या कंस्ट्रक्शन हो गया, सर उनके लिए जो छोटे बिजनेसेस जो बेसिकली कैश पे ही ऑपरेट करते हैं उनके लिए ये डिसीजन काफी चिंताजनक है या दर्दनाक है, क्या आप वैसा समझते हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं। कल मैं मेडिकल शॉप पे गया था, शाम का वक्त था, जब ये बातें मार्केट में आ चुकी थी। मैंने उनको 2000 का नोट दिया, उन्होंने मेरे को दवा दी और बाकी का रिफंड दिया। तो ऐसा पैनिक जैसा होना नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी सरकार ने 30 सितंबर की डेट रखी हुई है। आप ग्रेजुअली बीस बीस हजार रुपया डिपॉजिट करो और बैंक से दूसरे 500 के नोट ले लो। तो इस बार लास्ट टाइम डीमोनेटाइजेशन के समय में जो हुई थी वो एक अटैक था। शाम के 8 बजे घोषणा की गई कि भाई आपके नोट बंद हो चुके हैं हजार के और ये सब। लेकिन अब की बार ऐसा नहीं, सरकार ने सोच समझ के किया है और परफेक्ट प्लानिंग से किया हुआ है। लोगों को सफिशिएंट टाइम मिलेगा कन्वर्ट करके आराम से और आराम से बैठे हुए। आज भी जनरली ऐसा मार्केट में कल हम अफवाह उड़ रही थी ऐसी कि सोना इकहत्तर हजार हो गया, बहत्तर हजार हो गया, जबकि मार्केट बासठ हजार तिरसठ हजार प्लस जीएसटी के साथ चल रहा था और आज भी यही भाव खुला हुआ। तो इसकी वजह से पैनिक होने की जरूरत नहीं है।
जी आ, सर, और आपसे लास्ट क्वेश्चन में समझना चाहेंगे सर, जनता के कुछ काफी हिस्सों में लोगों में आक्रोश है, वो कह रहे हैं कि जब ये डिसीजन पहले ही था, ये नोट्स का प्रिंटिंग बंद ही करना था और इन्हें रिकॉल ही करना था, जिसे आरबीआई एक रूटीन एक्शन कहती है, तो लोग पूछ रहे हैं तो फिर इन्हें निकाले ही क्यों, या इन्हें लंबे अरसे तक चलने देना चाहिए? सर क्या कहेंगे इसके बारे में?
देखो क्या होता है कि हर एक का अपना एक लाइफस्टाइल है, उसमें कुछ भी एक चेंजेस लाया ना तो पैनिक होता ही है, एक ह्यूमन नेचर है। तो गवर्नमेंट ने अपने को काफी समय दिया है, थर्टीएथ सितंबर तक कोई आ, सात दिन या पंद्रह दिन की बात नहीं है। We are we are over here in May month, तो we have August and September. तो मेरा तो एक ही रिक्वेस्ट रहेगा कि कोई भी पैनिक नहीं होना और कोई भी कहाँ पे भी एक्स्ट्रा पैसा देके वो नोट को सल्टाने वाली जो अपन बोलते हैं वैसा नहीं करना। आप जाइए बैंक में, बैंक में एक्सचेंज कीजिए ट्वेंटी थाउजेंड तक या फोर थाउजेंड तक, जैसे भी बैंक अपने हिसाब से दे रहे हैं वो कीजिए। पैनिक होके वेरी फर्स्ट डे या सेकेंड डे ही मत पहुंचो, यू हैव टू मंथ, तो दो महीना बहुत है, एंड आई सॉरी फोर मंथ जो भी है वो। तो I think there shouldn't be any panic.
जी, आप सभी का धन्यवाद बात करने के लिए। कैमरामैन सुनील के साथ देव कोटक, आज तक, Mumbai.